जय श्री कृष्णा दोस्तों, bssharmafamily में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम 2024 में सात भाग्यशाली राशियाँ ऐसी हैं जिनको 100% संतान सुख प्राप्त होगा। दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखिए राशियों के अनुसार आपको बताने जा रहे हैं कि आपको किस महीने में संतान योग बन रहा है, क्या उपाय करना चाहिए जिससे कि आपको निश्चित ही 101% संतान सुख प्राप्त होगा। लेकिन दोस्तों, अगर आपकी कुंडली में देखिए संतान पक्ष कमज़ोर है या फिर आपकी कुंडली में किसी प्रकार का दोष बना हुआ है, क्योंकि देखिए एक राशि के हजारों लाखों लोग होते हैं, तो ये जो हम आपको राशिफल बताते हैं, देखिए चंद्र की राशि पर आधारित है, लेकिन हर व्यक्ति की अपनी कुंडली होती है। अगर उसमें कोई दोष है या फिर आपका मतलब संतान पक्ष कमज़ोर है तो आपको कुछ कठिनाइयाँ आ सकती हैं। तो साथ ही आप उपाय भी अवश्य करें। जो भी दंपति देखिए लंबे समय से संतान के लिए प्लानिंग कर रहे हैं, अगर इन सात राशियों में अगर आपकी राशि आ रही है तो निश्चित ही आपको संतान की प्राप्ति होगी। साथ ही जो हम उपाय बताएँगे वो दोनों हस्बैंड वाइफ अगर दोनों ये उपाय करते हैं तो निश्चित ही आपको मनवांछित संतान सुख के योग भी बन सकते हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, इन भाग्यशाली राशियों में सबसे पहली जो राशि है वो है मेष राशि। मेष राशि के जातकों को देखिए 2024 में मई से पहले बहुत ही अच्छा और प्रबल योग बना हुआ है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति आपके पंचम भाव में है और शनि आपके ग्यारहवें भाव में है और उनकी दृष्टि पंचम में है, तो दोनों ही संतान सुख के बहुत ही प्रबल योग बना रहे हैं। मेष राशि के जो भी जातक देखिए संतान के लिए प्लानिंग कर रहे हैं तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई तक, यानी ये पाँच महीने आपके लिए बहुत ही अच्छे प्रबल संतान सुख के योग बन रहे हैं। तो 2024 में मई से पहले आपको संतान प्लानिंग अवश्य कर लेनी चाहिए। दूसरी है वृषभ राशि। वृषभ राशि के जातकों के लिए भी बहुत ही श्रेष्ठ संतान सुख का योग बना हुआ है। शनि गुरु आपके केंद्र में है, आपको संतान सुख के बहुत अच्छे और प्रबल योग बन रहे हैं। ये योग आपको देखिए 2024 में अप्रैल के बाद दिसंबर तक बहुत अच्छे प्रबल योग बने हुए हैं। जो भी जातक वृषभ राशि के हैं, संतान के लिए प्लानिंग कर रहे हैं, तो अप्रैल के बाद आपके बहुत अच्छे, अप्रैल से लेकर दिसंबर तक बहुत अच्छे और प्रबल संतान सुख के योग बने हुए हैं। दोस्तों, तीसरी जो राशि है वो है कर्क राशि। हालाँकि कर्क राशि पे शनि की ढैया चल रही है, लेकिन फिर भी आपको संतान सुख के बहुत ही प्रबल योग बने हुए हैं, क्योंकि गुरु आपके पंचम भाव में है और आपको अप्रैल मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर तक बहुत अच्छे और प्रबल योग बने हुए हैं। कर्क राशि के जातकों को अप्रैल से लेकर अक्टूबर तक बहुत ही श्रेष्ठ और प्रबल संतान सुख के योग बने हुए हैं। दोस्तों, अगली जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के जातकों के लिए देखिए तीस साल के बाद शनिदेव ऐसा महासहयोग बना रहे हैं, आपका मतलब संतान जो पक्ष है बहुत ही मजबूत और प्रबल है, तो आपको बहुत अच्छे संतान सुख के योग बने हुए हैं। तुला राशि के जातकों के लिए पूरे वर्ष संतान सुख के योग बने हुए हैं। दोस्तों, अगली जो भाग्यशाली राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के ऊपर चल रहे देखिए शनि की ढैया समाप्त हो चुकी है। बहुत समय से अगर आपको संतान सुख की प्राप्ति नहीं हो पा रही है तो 2024 में जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई तक, यानी मई से पहले आपको बहुत अच्छे और प्रबल संतान सुख के योग बने हुए हैं। तो आप मई से पहले मतलब अगर संतान प्लानिंग करते हैं तो काफ़ी 99% संतान सुख के योग बने हुए हैं। दोस्तों, अगली जो भाग्यशाली राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के जातकों के लिए भी बहुत ही श्रेष्ठ और प्रबल संतान सुख के योग बने हुए हैं, क्योंकि शनि आपके सेकंड हाउस में है। अगर शनि सेकंड हाउस में होता है तो देखिए पारिवारिक में वृद्धि होती है, परिवार के सदस्यों में वृद्धि होती है। पंचम भाव आपका बहुत ही प्रबल है। मई 2024 से आपको बहुत अच्छे और प्रबल योग बने हुए हैं। मई से पहले भी आपके बहुत अच्छे प्रबल योग बने हुए हैं, लेकिन मई के बाद आपको और अधिक मतलब प्रबल योग बने हुए हैं। अगर आप अपने पारिवारिक जीवन में अच्छा खासा तालमेल मतलब बिठा सकते हैं तो आपको बहुत अच्छे संतान सुख के योग बने हुए हैं। साथ ही आपको कुछ उपाय भी अवश्य करने चाहिए। दोस्तों, अगली और आखिरी जो भाग्यशाली राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों के लिए भी संतान सुख का बहुत अच्छा योग बना हुआ है, क्योंकि शश नाम का आपके लिए बहुत ही प्रबल महायोग बनने जा रहा है। आपको देखिए 60 से 70 परसेंट संतान सुख के योग बने हुए हैं, लेकिन अगर आप उपाय करते हैं तो निश्चित ही आपको संतान की प्राप्ति हो सकती है 2024 में। दोस्तों, ये थी 2024 की सबसे भाग्यशाली राशियाँ जिनको संतान सुख के बहुत ही प्रबल योग बने हुए हैं। साथ ही दोस्तों, आप सभी राशि वालों को क्या उपाय करना चाहिए? सबसे पहला उपाय है दोस्तों, गुरुवार के नियम का पालन करें, यानी गुरुवार के दिन अगर हो सके तो व्रत अवश्य करें और देवगुरु बृहस्पति के बीज मंत्र ओम ग्राम ग्रीम स गुरुवे नमः, ओम ग्राम ग्रीम स गुरुवे नमः का पति पत्नी दोनों मतलब 108 बार जाप अवश्य करें और संतान गोपाल मंत्र का भी आपको जाप अवश्य करना चाहिए। देखिए हस्बैंड वाइफ दोनों अगर उपाय करते हैं तो निश्चित ही आपको संतान की प्राप्ति होगी। गुरुवार के दिन जैसे नाखून, बाल, शैम्पू लगाना मना होता है तो इस दिन आपको कपड़े वगैरह नहीं धोने हैं, जो नियम होते हैं वो अवश्य करें। हो सके तो गुरुवार के व्रत अवश्य करें, निश्चित ही आपको मन वांछित संतान की प्राप्ति होगी। दोस्तों, ये हमने सात भाग्यशाली राशियों की जानकारी दी है जिनको 2024 में बहुत अच्छे और प्रबल संतान सुख के योग बने हुए हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर ज़रूर करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।